Hi friends, आज हम आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं जो खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और इस रेसिपी की खासियत है कि आप इसको व्रत में या किसी भी टाइम बनाकर खा सकते हैं। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है डेढ़ सौ ग्राम पनीर, जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक बारीक कटी हुई गाजर, बड़े साइज़ का आधा टमाटर, इसको भी हम छोटे छोटे पीसेस में कट करके डालेंगे। साथ ही इसमें जो बीच में बीज होते हैं उनको हम निकाल देंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया हम थोड़ा सा इसमें ज़्यादा डालेंगे। एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच दरदरा पिसा हुआ जीरा। अगर आप व्रत में जीरा नहीं खाते हैं तो इसको मत डालिएगा। साथ ही हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो अब हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप व्रत में बना रहे हैं तो इसमें व्रत वाला नमक डालें। तो सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिला लेना है ताकि सभी चीज़ें आपस में अच्छे से मिल जाएं। तो नाश्ते के लिए हमारी स्टफिंग तैयार है। तो अब हम दो बड़े साइज़ के उबले हुए आलू लेंगे। इनको हम आलू मैशर की सहायता से अच्छे से मैश कर लेंगे। तो आलूओं को हमें अच्छे से मैश करना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना रहें। तो आलूओं को हमने अच्छे से मैश कर लिया है और आप देख सकते हैं कि इसमें गुठलियाँ नहीं हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन टेबल स्पून पिसे हुए समा के चावल। अगर आप इसको व्रत में नहीं बना रहे हैं तो आप इसमें नॉर्मल चावल का आटा भी डाल सकते हैं। और चावल का आटा डालकर हम इसको एक बार फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखिएगा, हम इसको पोटैटो मैशर की सहायता से ही अच्छे से मिक्स करेंगे जिससे ये अच्छे से चिकना हो जाएगा। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे व्रत वाला नमक और सभी चीज़ों को एक बार हम फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आलू हमारे अच्छे से चिकने हो गए हैं। अब हम इनको एक जगह पर इकट्ठा कर लेंगे। तो अब हम आलू का इतना मिक्सचर लेंगे, इसको हाथों की सहायता से अच्छे से चिकना कर लेंगे और उंगलियों की सहायता से हम इसको थोड़ा सा बढ़ा लेंगे। ध्यान रखिएगा, हाथों पर थोड़ा सा घी लगा लें जिससे आलू हमारे हाथों पर चिपके ना। अब हम स्टफिंग को इसके बीच में रखेंगे। आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग स्टफिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं। और स्टफिंग को हम आलू के मिक्सचर से कवर कर लेंगे। ध्यान रखिएगा, स्टफिंग हमारी बाहर नहीं दिखनी चाहिए। तो हम इसको अच्छे से कवर कर लेंगे और हाथों की सहायता से इसको चिकना कर लेंगे। इसी तरीके से हम सारी बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। तो अब हम इनको फ्राई करेंगे। इसके लिए कढ़ाई में ऑयल लेंगे और ऑयल को गर्म कर लेंगे। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसको एक एक करके डालेंगे। ध्यान रखिएगा, एक साथ हमें सभी बॉल्स को इकट्ठा नहीं डालना है। ध्यान रखिएगा, सारी बॉल्स को हम एक बार में फ्राई नहीं करेंगे। हमें एक बार में खाली चार से पाँच बॉल्स ही फ्राई करना है। और गैस की फ्लेम को हम मीडियम हाई रखते हुए इनको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। कुछ ही मिनटों में आप देखेंगे कि इस पर एक करारी सी लेयर दिखने लगी है। तो ये लीजिए, हमारा नाश्ता सिककर तैयार है। अब हम इसको ऑयल से निकाल लेंगे। आप इस नाश्ते को व्रत में या किसी भी टाइम बनाकर खाएं, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसको गर्मा गर्म तीखी चटनी और चाय के साथ सर्व करें, ये खाने में बहुत ही यम्मी होता है। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। बाय।